नमस्कार दोस्तों मेरा नाम डॉक्टर अशोक अगरवाल और मैं सीनियर एक्यूप्रेशर लेक्षिरार तता फॉरेवर बिजनेस ओनर हूँ आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है अशोक अगरवाल एक्यूप्रेशर एफलपी ओनर दो जैसे कि दोस्तों नामस ही पता चल रहा है रॉयल जेली यानि राजा महराजाओं के लिए भोजन कहलाने वाला है रॉयल जेली आखिर है क्या हर साधारन च्छत्ते के अंदर जो मधिमख्य का च्छत्ता होता है उसमें एक रह से छुपा होता है दोस्तों च्छत्ते की किसी मदुमक्खी होती वो तीन तरगी होती है एक मदुमक्खी वो होती है जो फूलों से प्राक्कन को लेती है और छत्ते तक पहुंचाती है उसको बोलते हैं सैनिक मदुमक्खी दोस्तों दूसरी होती है नर्स मदुमक्खी जो छत्तों में ही उस प्राक्कन को प्रोसेस करती है परदूद्या सफेद रंग के पदार्थ का निर्मान करती है जिसे रॉयल जली कहा जाता है तीसरी जो मदमक्खी होती है जिसको रानी मदमक्खी कहा जाता है वह मदमक्खी उस रॉयल जली को खाती है और बहुत अधिक से अधिक अंडो का निर्मान करती है क्योंकि वो रानी मदमखी है दोस्तों आखिर रॉयल जैली में ऐसा होता क्या है रॉयल जैली सेनिक मदमखी दोस्तों जिसकी आईउ अधिक से अधिक 35 से 40 दिन की होती है लेकिन रानी मदमखी की आईउ पांच से 6 साल तक बेहत सांदर जीवन के साथ जीवित रहती है रॉयल जैली के कारण दानी मदमखी अपने जीवन काल में प्रती दिन तीन हजार अंडे देती है वो भी अगले पांस सालों तर पूरी प्रित्वी पर अन्य कोई जीव ऐसा नहीं है जो यह छमता रखता हो दोस्तों नर्स मदमखी पहले के चार दिन में जो लारवा है उसमें जो सबसे अधिक जून होते हैं जाने कि जो पहले चार दिन का जलारवा होता है उसमें जो गुण होते हैं बहितरीन तरह के गुण होते हैं उसको best royal jelly कहा जाता है। दोस्तों, रॉयल जैली बेसिकली एक सफेद गुलाबी रंग का दूदिया पदार्थ होता है, जिसकी इंटरनेशनल मार्केट में करीब करीब 7 लाक रुपे कीलो का रेट है, अब बात यह आती है कि फॉरेवर लिविंग प्रॉडक्स इस रॉयल जैली को इकठा कैसे करती है, दोस्तों, रॉयल जैली बेसिकली एक तरल पदार्थ है, जब इसको छत्ते से बाहर निकाला जाता है, तो इसमें बहुत तेजी से इन्फेक्शन लगने का डर रहता है, तो फॉरेवर लिविंग प्रॉडक्स ने छोड़े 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 बहुत सारे छत्तों का निर्मान किया, जहां पर मदमख़्ी को पाला जाता है, तो हर छत्ते में एक रानी मदमख़्ी का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो जब जितने ज़्यादा छत्ते होंगे उतनी रानी मदमख़्ी होंगी, तो रॉयल जैली भी उतनी ज़्यादा पैदा की जाएगी, दोस्तों, फॉरेवर लिविंग प्रोड़क्स छकते से जैसे ही उस रॉयल जैली को अलग करती है, उसको तिरंथ फ्रिज में जमा देती है, जब फ्रिज में जम जाता है, फिर उसकी टैबलेट में कर्णवर्ट किया जाता है, दोस्तों, इसके अंदर प्रोटीन होता है, एमिन एसिड होता है, वाइटेमिन बी वन होता है, वाइटेमिन बी टू होता है, वाइटेमिन बी सिक्स होता है, वाइटेमिन सी होता है, और हार्मोन्स एंजाइम्स जैसे महत्मुन तथ हुपाया जाते हैं, अगर मैं फायदे के अंदर हार्मोन से हैं, एमिनो एसिट से प्रोटीन से हैं, दोस्तों जिस बच्चे का सारीरिक विकास नहीं हो रहा हो, हाइट नहीं भड़ रही हो, या जो माताएं वहनें शादी के बाद इन्फरिटिलिटी की प्रॉलम आ रही है, कंसीव नहीं कर पा रही है, उसके लिए बहुत अच्छा है या जो गर्म धारं कर लेते हैं, उसके बाद मिसकरेज हो जाता है, आपने एक्सर सुना होगा, दो मैने, तीन मैने के बाद गर्व miscarriage हो जाता है, यानि कि abort हो जाता है, गर्व पात हो जाता है, वहाँ पर हमारी royal jury बहुत ही फायदे महंद है, क्योंकि रानी मदवक्खी वाले गुन उसमें आ जाते हैं, अगर किसी को hormones की problem है, जैसे thyroid की problem है, और thyroid की वज़े से बालों का तूटना, ये भी एक problem है, इस करते हैं, बैट के उपर ही, या इवन बड़े लोगों में कुछ में यादत रहती, उनका mind का control नहीं है, उस पर भी बहुत अच्छा काम करती है, दोस्तों, एक खास बात यहां बताऊंगा, जिसको बोलके चलता हूं, मानसिक कब्ज, आपने constipation तो सुना होगा, दोस्तों, एक constipation, मानसिक constipation भी होती है, अक्सर उन लोगों को देखा गया है, जिनको बार-बार ट्वालेट जाने की आदत है, लेकिन पेट साफ नहीं हो रहा, तो उनका कहीं न कहीं मानसिक constipation होती है, यानि क्यों कुछ छोड़ना नहीं चाहते हैं, वहाँ पर अगर आप royal jelly देत में और weakness में, तो यह बहुत फायदे मन्द है, दोस्तों, इसका सबसे बड़ा फायदा है, anti-aging property, अगर कोई आदमी, कोई विक्ती, अपने आपको जवान हमेशा दिखाना चाहता है, तो of course, royal jelly की tablet, सुबह और शाम जरूर जूसे, तो इसलिए इसको कहा जाता है, राजा महर राजाओं का भुजन, ताकि आप सदावार दिखें, धन्यवाद, दोस्तों, अगर यह information आपको सचमश फायदे मन्द लगती है, तो अपने अधिक सदिक लोगों तक share करें, सच चैनल को subscribe करें, live करें, धन्यवाद